आज की video में मैं आपको बताऊंगी कि आप चेस्ट के हिसाब से कितना अपने suit का तीरा रखें और कितना अपने suit का आप मुड्डा रखें।
तो देखिए, मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी कि आप किस तरीके से अपने suit का तीरा रखें और मुड्डा रखें। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जिनकी चेस्ट 28 से लेके 45 तक की है, उसके में जो आपको ये जो तीरा रखना है वो देखिए साढ़े छः इंची का रखना है। और जिनकी चेस्ट 45 से ऊपर है, चाहे कितनी भी ऊपर हो, उसके अंदर जो आपको तीरा लेना है वो आपको आधे इंची बढ़ा देना है, वो आपको सात इंची का रखना है। और जिनकी चेस्ट 28 से कम है, जैसे कि 27, 26, 25, उसके में आपको ये जो तीरा रखना है वो आपको साढ़े पाँच इंची का रखना है। और जिनकी 25 से कम है उसके में आप पाँच कर सकते हैं, साढ़े चार कर सकते हैं। मैंने इसके तीरे के बारे में तो आपको बता दिया है कि आपको कितना लेना है चेस्ट के हिसाब से। तो देखिए, अब मैं आपको मुड्डे के बारे में बताती हूँ कि आपको यहाँ से अपने suit का मुड्डा चेस्ट के हिसाब से कितना रखना है। तो देखिए, जिनकी चेस्ट 28 से लेके 45 तक की है, उसके में आपको ये जो मुड्डा रखना है वो आपको साढ़े छः इंची का रखना है। और जिनकी चेस्ट 45 से ऊपर है उसके में आपको सात इंची का रखना है। आपको ये जो मुड्डा रखना है सात इंची से ज़्यादा का नहीं रखना आपको। देखिए, जिनकी चेस्ट 28 से कम है, जैसे कि 27, 26, 25, उसके में आपको ये जो मुड्डा रखना है वो आपको साढ़े पाँच इंची का रखना है। और जिनकी उससे भी कम है, जैसे कि 24, 23, 22, उसके में आप पाँच इंची या साढ़े चार इंची ले सकते हैं। देखिए, मैं आपको रख के दिखाती हूँ। जैसे कि मेरी चेस्ट है चालीस, अगर हम चालीस का चौथा हिस्सा निकालेंगे तो दस, तो इसमें हम साढ़े छः इंची रखेंगे मुड्डा। और जिनकी पैंतालीस से ऊपर होएगी उसके में हम सात इंची का रखेंगे। तो देखिए, मैंने आपको बता दिया है कि आपको चेस्ट के हिसाब से अपने suit का तीरा और ये मुड्डा कितना रखना है। उसके बाद में देखिए, आपको यहाँ पे चेस्ट के निशान लगाने हैं। आपकी जितनी भी चेस्ट है उसके निशान लगाने हैं। तो देखिए, मेरी चेस्ट है चालीस, चालीस का अगर हम चौथा हिस्सा निकालेंगे तो हो गया दस। और देखिए, डेढ़ इंची हम सिलाई के नहीं मार्जिन ले लेंगे। फिर इसे हम इस तरीके से सीधा कर देंगे। उसके बाद में देखिए, आपको यहाँ पे इंची टेप को रखना है और जिस तरीके से आप suit के निशान लगाते हैं cutting के वक्त, उसी तरीके से आपको निशान लगाने हैं। साढ़े छः इंची पे टिक करना है। यहाँ से आपको कमर के निशान लगाने हैं। कमर है हमारी चौंतीस, चौंतीस का अगर हम चौथा हिस्सा निकालेंगे तो हो गया साढ़े आठ। और डेढ़ इंच सिलाई के नहीं मार्जिन लेंगे हम। फिर इस तरीके से हम निशानों को आपस में मिला देंगे।
हमने यहाँ पे कमर का जो निशान लगाया था, उसके बाद में यहाँ से साढ़े छः इंच पे टिक करना है और यहाँ से आपको हिप के निशान लगाने हैं। कि मैं साढ़े दस इंच रखूँगी। देखिए आपको इसके जो फिटिंग के निशान लगाने हैं वो आपको उसी तरीके से लगाने हैं जिस तरीके से आप लगाते हो। और देखिए उसके बाद में आपको यहाँ पे सवा इंच के करीब लेना है और इसकी आपको इस तरीके से देखिए गोलाई कर देनी है। ये देखिए इस तरीके से हम इसे यहाँ से बिल्कुल मिला देंगे। तो देखिए मैंने आपको बता दिया है कि आप चेस्ट के हिसाब से अपने सूट का तीरा और मुड्डा कितना रखें। अगर आपको हमारी video पसंद आई है तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हम आपके लिए इसी तरीके की video लाते रहेंगे।